Welcome back to my channel guys, the Academic Dhaba में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। Today we will discuss about RTI. क्या है RTI और इसके क्या benefits हैं। So without wasting any time let's start. RTI का फुल फॉर्म होता है right to information. It provide us a facility to ask any question with any government institution in India. It is a revolutionary act जिसका एम था ट्रांसपेरेंसी प्रमोट करना। आप किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से क्वेश्चन कर सकते हैं कि आपने जो काम किया है या नहीं किया है या कहीं इन्वेस्ट किया है कितने रुपए या कुछ, ये सारा कुछ आप क्वेश्चन कर सकते हो। ये एक्ट 2005 में पास हुआ था और ये एक्ट पास किया गया था करप्शन के अगेंस्ट में कि कहीं भी करप्शन अगर हो रहा है तो हम उसको क्वेश्चन राइज कर कर उससे हम पूछ सकें और उसको रोक सकें। ARVIND KEJRIWAL और अरुण रॉय को आपको थैंक्स कहना चाहिए कि ये दो ऐसे बंदे थे और वेरियस अदर एक्टिविटीज जो थे उनके साथ मिलकर RTI को पास कराया गया। डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में कैंपेन चलाकर, जो कि एक साइलेंट कैंपेन था जिसका कहीं पहले हल्ला नहीं हुआ, और प्रेशर में आकर दिल्ली में सबसे पहले right to information act बना था 2001 में, और वहाँ पास होने के बाद ये एक्ट पार्लियामेंट में भी पास हो गया। कब? इन 2005 में। अब इसके ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करते हैं कि इसका हमारा बेनिफिट क्या है। पहला तो इसका बेनिफिट ये ऑब्जेक्टिव था हमारा कि सिटीजन्स जो भी information चाहते हैं वो उसे मिले, वो उसका राइट है। हमारा काम, हम जो जिस भी ऑफिस में कोई भी अगर अपना पेपर हो या कोई टेंडर हो या हमने कहीं पे कुछ डोनेट किया है या नहीं भी किया है या कोई स्कीम है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा चलाया गया उसके अकॉर्डिंग आपको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड नहीं हो रही हैं, तो आप एक क्वेश्चन राइज कर सकते हैं। आप अथॉरिटी के ध्यान में ये बात दे सकते हैं कि आपका ये फॉल्ट है, मुझे अभी तक अगर उस पर ओवरव्यू किया जाएगा, ऑब्जर्व किया जाएगा तो उसके फॉल्ट्स के बारे में अथॉरिटीज़ को पता चलेंगे। तो ये सब इसका ऑब्जेक्टिव था। दूसरा ऑब्जेक्टिव था ट्रांस ट्रांसपेरेंसी प्रोवाइड करना और जो लार्ज स्केल में करप्शन चल रहे हैं उसको रोकना, और ये अकाउंटेबिलिटी प्रोवाइड करता है। जो भी एम पीज एम एल ए आपके एरिया में हैं उससे आप क्वेश्चन राइज कर सकते हैं और जो जो काम के लिए उन्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली हुई है उसे आप उसे याद दिला सकते हैं थ्रू RTI. अगर कहीं कोई काम नहीं है, बहुत सारा काम पेंडिंग पड़ा हुआ है, आप RTI फाइल फाइल कर सकते हैं। इसे फाइल करने में ज़्यादा नहीं, मिनिमम टेन रुपीज़ का कॉस्ट आता है। अगर आप बीपीएल लिस्ट में हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन में हैं, तो आपको वो भी नहीं लगेगा। आप डिफरेंट information मांग सकते हैं किसी भी स्टेट कमीशन से, किसी भी सेंट्रल कमीशन से।
तो RTI की बहुत सारे benefits हैं, RTI का अपना एक फ़ायदा है। होप करता हूँ RTI को समझने में मेरी ये वीडियो आपको हेल्प करेगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है then please like it, share it and subscribe it. Till then have a good day guys.